Rewari से भाजपा उम्मीदवार laxman yadav का नामांकन भरवाने के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री rao inderjeet singh पहुंचे, जहां मीडिया से बातचीत करते हुए rao inderjeet singh ने कप्तान अजय सिंह यादव पर कटाक्ष करते हुए कहा कि ये भविष्य बताएगा कि वे चुनाव के बाद भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ रहेंगे या नहीं। बता दें कि आज भूपेंद्र सिंह हुड्डा कप्तान अजय यादव के बेटे चिरंजीव राव का नामांकन भरवाने के लिए rewari पहुंचे थे। भाजपा उम्मीदवार लक्ष्मण सिंह यादव ने rao inderjeet singh की मौजूदगी में नामांकन किया। rao inderjeet singh ने कहा कि दक्षिण हरियाणा की वजह से ही मनोहर लाल खट्टर दो बार प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे। इस बार भी जनता भाजपा के हक में वोट करेगी। वहीं बागी होकर चुनाव लड़ रहे उम्मीदवारों को लेकर rao inderjeet singh ने कहा कि चुनाव लड़ना सबका हक है, लेकिन ये तो पहले सोचना चाहिए था कि जिन लोगों को भाजपा में शामिल कराया जा रहा है उन्हें टिकट मिलेगी या नहीं, क्या वो बागी हो जाएंगे। 2019 में 75 पार का भाजपा ने नारा दिया था, इस बार भाजपा का क्या विचार है, इस बारे में rao inderjeet singh ने कहा कि मैं कुछ नहीं बोलूंगा। वहीं भाजपा उम्मीदवार लक्ष्मण सिंह यादव ने नामांकन भरने के बाद rewari शहर में रोड शो किया। बता दें कि लक्ष्मण सिंह यादव 2019 में कोसली से विधायक बने थे। इस बार पार्टी ने उन्हें rewari से टिकट दिया है।
जो लोग बागी होकर के इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं उनका हक है, लेकिन पार्टी को इस बात के ऊपर विचार करना पड़ेगा कि इनको किन लोगों ने पार्टी के अंदर पहले शामिल करवाया था, जब इस बात का पूरा संकेत था कि शायद ये अगर टिकट ना मिलेगी तो ये बागी हो जाएंगे।
सर कोसली rewari हो गया, लेकिन सर बावल से किसको माने?
पिछली बार 75 पार का नारा था, इस बार क्या कहेंगे?
बावल से जो पार्टी जिसको भी टिकट देगी उसको मानना पड़ेगा भाई, हमारे हाथ में बात है नहीं। तो आपके सामने
नहीं, दक्षिण हरियाणा में बात करें तो rao inderjeet singh एक बड़े कद्दावर नेता है और उनकी कहीं ना कहीं पार्टी नाराजगी मोल नहीं ले सकती।
राव साहब,
ये तो देखो पार्टी अपनी सबसे अव्वल होता करती है। मैं तो एक कार्यकर्ता के रूप के अंदर आज लक्ष्मण सिंह का पर्चा भरवाने के अंदर आया हूँ। मेरी शुभकामना है और मैं आपके मार्फत सभी अपने साथियों से निवेदन करूँगा कि रोष अगर किसी को अगर है भी तो वो भुला करके और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को यहाँ से जिता करके।
तो पिछली बार 75 पार का नारा था, इस बार क्या उम्मीद देख रहे हैं राव साहब?
सर कांग्रेस के बारे में क्या कहेंगे? टुकड़ों में टिकट दे रहे
75 पार का नारा था 2019 में, 2024 में क्या आपका प्रिडिक्शन है, क्या सोच रहे हैं आप?
मैं कुछ नहीं बोलूँगा। <laughs>
सर कांग्रेस टिकटें दे रही है उसके
राव साहब, भूपेंद्र सिंह हुड्डा आज rewari में है, कप्तान साहब के सपोर्ट में है, कैसे क्या देखते हैं, क्या फर्क है?
हाँ, तो उनको आना भी चाहिए, पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा आज उनके पक्ष में आ रही हैं, कल उनके पक्ष में रहेंगे या नहीं रहेंगे, या कप्तान साहब उनके पक्ष में रहेंगे नहीं रहेंगे, ये तो भविष्य ही बताएगा।
सर कल।
आपने कहा था सीएम हम बनाएंगे तभी बनेगा ना, तो वो सीएम की रेस में है और आपकी रेस में आप भी अभी उम्मीद नहीं छोड़ी है, क्या मान रहे हैं आप?
हाँ नहीं, हमारी उम्मीद तो देखो आज के दिन सैनी जी की गुड्डी चढ़ी हुई है, अमित शाह जी ने उनको सीएम डिक्लेयर कर दिया है। तो पार्टी का शीर्ष नेतृत्व जब एक बात कहता है तो हमारे को सबको फॉलो करना चाहिए उस विषय के अंदर।
राव साहब सीएम का सपना देखते देखते राव साहब की भी एक इच्छा जरूर रही है सीएम बनने की।
कौन? नहीं सुनो, ये मेरी इच्छा नहीं, पब्लिक की इच्छा थी।
जनता की इच्छा।
पब्लिक की इच्छा आज भी है कि मैं सीएम बनूं। दक्षिणी हरियाणा ने पिछली बार और उससे पिछली बार अगर भारतीय जनता पार्टी का सहयोग नहीं दिया होता तो मनोहर लाल जी खट्टर दो बार चीफ मिनिस्टर नहीं बनते। और आज के दिन भी अगर पब्लिक चाह रही है तो भगवान सुन रहा है।
नेताओं ने बगावत करके कहा है कि हम भी पर्चा भरेंगे, सतीश यादव, सन्नी यादव।
अब ये तो राव साहब के मुख से आपने सुन ही लिया। अब जो प्रजातंत्र में जिसका मन होगा वो करेगा, बाकी जनता जनार्दन इसका फैसला करेगा। और थोड़े दिन छोटा मोटा मलाल होता है, टिकट बढ़ती है तो क्योंकि काफी लोग मांगने वाले होते हैं तो छोटा मोटा विवाद होता है। हम परिवार का मामला सुलझा लेंगे।
कापड़ीवास देवी से भी कोई बात हुई है इस बारे में?
किस बारे में
कापड़ीवास जी आपके साथ आएंगे,
आ जाएंगे देर से, फिर क्या बात है
वो कह रहे हैं कि राव साहब का टप्पा है, वो मार्का है, हम दोबारा से अब नहीं करेंगे वो।
भाई। देखिए, मैं तो आपके माध्यम से यही अपील करूंगा भाई रणधीर जी को कि 9 में मैं टिकट मांग रहा था rewari से, आप सबको पता भी है, तो रणधीर जी को मिल गई तो मैं कंधे से कंधा मिला के और पूरे चुनाव का संचालन मैं संभाल रहा था।
जी जी। जी।
इसी तरह से 14 में मैं rewari से मांग रहा था टिकट, तो उसमें भी आपने देखा रणधीर को मिल गई, हम उसके साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े थे।
जी।
तो बड़े मन वाले होंगे, साथ आ जाएंगे, इसमें क्या है। मुझे 19 में कोसली भेज दिया गया, कोसली में भी सारे कार्यकर्ताओं की मेहनत के बल पे, पार्टी की मेहनत के बल पे मैं जीत के आ गया। और अब भी मुझे पूर्ण विश्वास है, अब सब लोग करे हुए को कोई रोकता नहीं है, किसी का कर्जा कोई नहीं चढ़वाता, करे हुए को उतारने के समय होते हैं, कभी कभी अवसर जीवन में आते हैं, सबको उतारना चाहिए जैसे हमने उतारा। और बड़े दिल, वो कहते हैं ना, छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता और टूटे दिल से कोई खड़ा नहीं होता।
आपके ठेकेदार साहब कह रहे हैं कि हमारे यहाँ से तो भट्टा बैठा के कोसड़ी का rewari को बैठाने चले गए, आपकी पार्टी के ही है।
भाई नहीं, देखिए,
वो सुनाते रहे
राजनीति में कोई परेशानी रही होगी, लोगों के मन में कोई परेशानी रही होगी, क्योंकि 5-5 साल दोनों के ही मिले थे।
जी।
और मैं तो कोविड का जमाना भी देखा, एक साल किसान आंदोलन भी देखा और अल्पमत की मेरी सरकार भी थी, लेकिन मैं अपने दस्तावेज साथ लेके घूमता हूँ, 5 साल का हिसाब। अभी मेरी किताब होगी तो मैं आपको उसको दिखाऊंगा कि मैंने क्या क्या काम कराए। जबान पे किसी पे कोई ताले नहीं, जबान से कोई कुछ कह दे मीटर नहीं निकालता यूनिट, लेकिन रिकॉर्ड लेके चलते हैं और हम 5 साल का जनता को हिसाब देंगे। और मैं तो आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूं, अगर rewari पे 50 साल से एक परिवार का कब्जा है, उनसे भी हिसाब ले लेना।
ठीक है।